हेलो फ्रेंड्स, क्या हालचाल है, कैसे हो आप सब? आई होप सभी एंजॉय कर रहे हो, मजे कर रहे हो, अच्छे से पढ़ रहे हो। ये भैया फ्री कॉन्सेंट के लिए हमारा थर्ड वीडियो है। सबसे पहले हमने फ्री कॉन्सेंट का मतलब समझ लिया था, उसमें हमने कॉर्जन समझ लिया था। लास्ट वीडियो में हमने दो पॉइंट डिस्कस किए थे। दो पॉइंट कौन कौन से डिस्कस किए थे भाई, कौन से थे याद करो? एक तो अनड्यू इन्फ्लुएंस, इमोशनल अत्याचार, और दूसरा फ्रॉड। इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं मिस रिप्रेजेंटेशन को। मिस रिप्रेजेंटेशन को देखो, मिस रिप्रेजेंटेशन सॉरी मिस रिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड में एक छोटा सा डिफरेंस होता है। फ्रॉड में इंटेंशन टू डिसीव होता है, सामने वाले को धोखा देने का उद्देश्य होता है, और जो मिस रिप्रेजेंटेशन है इसमें धोखा देने का उद्देश्य नहीं है, हम धोखा देने के लिए नहीं कर रहे हैं। झूठ दोनों में है, फॉल्स स्टेटमेंट दोनों में है। फ्रॉड में भी हम झूठ बोल रहे हैं, मिस रिप्रेजेंटेशन में भी हम झूठ बोल रहे हैं, दोनों में झूठ बोल रहे हैं, लेकिन झूठ बोलने का उद्देश्य अलग है। वहां झूठ बोल रहे हैं धोखा देने के लिए, और यहां गलती से झूठ बोल रहे हैं, इनोसेंट लाई है। इनोसेंट लाई मतलब जानबूझ के झूठ नहीं बोला, मुझे मुझे लगता था कि ये बात सही होगी, भाई मैं खुद उस बात को ट्रू मान रहा था। जैसे उसमें मेरा एक एग्जाम्पल था कि भैया जो टोटल पेपर है Business Law और साथ में रिपोर्टिंग वाला जो पूरा पेपर है उसको मिलाकर कट ऑफ लिमिट नहीं है, सिर्फ law में कट ऑफ लिमिट है, वो भी फिफ्टी परसेंट। मैंने एक बच्चे को बोल दिया, मैंने एक बच्चे को क्या बोला कि भैया law में कट ऑफ लिमिट है, सिक्सटी में से थर्टी मार्क्स आने जरूरी है, फिफ्टी परसेंट कट ऑफ है भैया, नहीं तो आपको पास नहीं करेंगे। और इस बात पे उसने मुझसे एग्रीमेंट कर लिया, law का सब्जेक्ट उसने मेरे ऑनलाइन वीडियोस परचेज कर लिए। वो फ्रॉड में हमने एग्जाम्पल देखा था, आपको याद होगा शायद। उस एग्जाम्पल को थोड़ा सा चेंज करते हैं। मैंने अगर जानबूझ के झूठ बोला था, सामने वाले को धोखा देने के लिए झूठ बोला था, तो तो फ्रॉड था, वो एग्जाम्पल बिल्कुल फ्रॉड का था। बात थोड़ी सी घुमाते हैं अपन। मैं एक सीनियर charteredaccountant के साथ बैठा था, उनसे ऐसे डिस्कशन चल रहा था, तो उन्होंने कहा कि सी इंस्टीट्यूट ने नया अमेंडमेंट लेके आ गए अभी एग्जाम पैटर्न में, अब सब्जेक्ट वाइज पास होना नहीं है, पार्ट वाइज पास होना जरूरी है। यानी law वाले पेपर में law में पास होना अलग जरूरी है और बिजनेस कम्युनिकेशन रिपोर्टिंग वाले में पास होना अलग जरूरी है। इकोनॉमिक्स वाले पेपर में बिजनेस इकोनॉमिक्स में अलग है और बीसीके में अलग है। मैंने कहा अच्छा ऐसा हो गया, बोला हाँ, और वो भी फिफ्टी परसेंट कट ऑफ लिमिट है। एक सीनियर charteredaccountant ने मुझे यह बात बोली, मैं उनका सम्मान करता था, काफी उनको नॉलेजेबल मानता था कि भैया नॉलेज वाला बंदा है, ये तो बहुत ज्ञान वाला व्यक्ति है, सारी जानकारी रहती है इनके पास, तो ये अगर कह रहे हैं तो सही कह रहे होंगे। मैंने ये बात मानते हुए अपने जहन में वो बात डाल ली।
जब एक स्टूडेंट मेरे पास आया, उसको मैंने कहा, मैंने कहा भैया पता तेरे को एग्जाम में पेपर पैटर्न चेंज हो गया, आप law में 60 में से 30 लाने कंपलसरी है, 50% कंपलसरी कर दिया कट ऑफ हर पार्ट वाइज सी इंस्टीट्यूट ने। उसने कहा अच्छा सर ऐसा हो गया, और यार सर जो हमारे सर है वो law पढ़ा रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा यार, अब यार इंस्टीट्यूट के ऑनर भी वही है तो उनको हम क्या बोले, पर समझ कुछ नहीं आ रहा वहाँ पे सर, बहुत परेशान हो रहे थे, उनको कुछ कह भी नहीं सकते थे। और अभी तक तो ये सोचा था कि चलो हम बिजनेस रिपोर्टिंग में नंबर ले आएंगे 40 में से 35, तो law में थोड़ा बहुत जो आएगा देख लेंगे, पर सर अब law में 30 लाने तब तो यार सर डर वाला विषय हो गया है। तो सर यार आपके वीडियो सर मैं आपसे परचेज कर लेता हूँ, ये अमाउंट, ये वीडियोस, उसने कॉन्टेक्ट कर लिया। दोनों केस में मैंने झूठ बोला। जो एग्जाम्पल अपन ने फ्रॉड वाले में देखा था, जो एग्जाम्पल अभी देखा, दोनों ही केस में मैंने झूठ बोला। मैंने उसको बोला कि 60 में से 30 नंबर लाने कंपलसरी है। फ्रॉड वाले में मैंने जानबूझकर बोला, उसको धोखा देने के लिए बोला। लेकिन अभी जो मेरा एग्जाम्पल था उसमें मैंने जानबूझ के नहीं बोला, मुझे किसी व्यक्ति ने वो बात बताई, उसको मैंने सच मान लिया, उस बात को सच मानते हुए मैंने बोला, पर फैक्चुअली तो वो झूठी है। उन चार्टर्ड, जो सीनियर charteredaccountant थे जिनको मैं बहुत नॉलेजेबल मान रहा था, वो तो चोमू बना गए, या खुद भी चोमू बने हो पता नहीं। सी स्टैंड्स फॉर चोमू, पता है ना आपको, हाँ चोमू बना गए। ये जो कॉन्ट्रैक्ट मेरा और स्टूडेंट का हुआ है, this is the contract of misrepresentation या the contract whereby consent is obtained by misrepresentation, जहां कंसेंट मिसरिप्रेजेंटेशन से ऑब्टेन की गई है। law कहता है ये भी वॉइडेबल है। आपने उसको जानबूझ के बोला कि अनजाने में बोला, झूठ बोला, हाँ साहब, उस झूठ को सच मानकर, यानी आपके उस झूठ पर, आपकी उस गलती पर सामने वाले ने यकीन कर कर कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने कहा हाँ साहब, तो उसको तो जबरदस्ती नुकसान हो गया, उसको फीस देनी नहीं थी, उसको law खरीदना ही नहीं था, आपने उसको जबरदस्ती झूठ की उंगली की, आपके उस झूठ की उंगली के चक्कर में उसकी law की फीस लग गई साहब, गलत बात। तो ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल होगा। फ्रॉड में भी वॉइडेबल, मिसरिप्रेजेंटेशन में वॉइडेबल, एक डिफरेंस है। फ्रॉड में डैमेजेस क्लेम किए जा सकते हैं, मिसरिप्रेजेंटेशन में डैमेजेस क्लेम नहीं किए जा सकते। मतलब मिसरिप्रेजेंटेशन के केस में वो कहेगा सर ये आपका सब्सक्रिप्शन बंद, मेरी फीस वापस दे दो, फीस वापस दे दी, खत्म, वॉइड हो गया ना। No party can remain at benefit, मेरे को फीस मिली थी वापस दे रहा हूं, उसको law का सब्सक्रिप्शन मिला था, वीडियो देखने का उसको एक्सेस मिला था, एक्सेस वापस बंद कर दिया, खत्म बात। लेकिन फ्रॉड में क्या होगा कि सर फीस तो वापस करो, वो तो करनी ही पड़ेगी, पर आपने जब मुझे बोला तो उसके बाद मैं रोज दो दो तीन तीन घंटे आपकी वीडियो देख रहा हूं, रोज तीन तीन घंटे मैंने बर्बाद किए, इस कारण से अकाउंट्स नहीं पढ़ पाया, स्टेट्स नहीं पढ़ पाया, मैथ्स नहीं पढ़ पाया, सारा फोकस 24/7 सिर्फ law पे लगा रखा था। सर मम्मी से बात नहीं हुई, गर्लफ्रेंड से बात नहीं हुई, सर 4 दिन से मैंने बाबू सोना नहीं बोला उसको।
शादी होने से पहले डिवोर्स होने की बात आ गई सर, इतना, इतना law में मैं फंस गया था आपके चक्कर में, तो सर आपके कारण मेरे जीवन में तहलका मच गया। उसके डैमेजेस कौन देगा? फ्रॉड के केस में law कहता है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है कि आप डैमेजेस भी क्लेम कर सकते हो। यानी कि उसका ब्रेकअप हो गया तो उसका ठीक रहो मेरे माथे फोड़ेगा और कोर्ट में जाकर डैमेजेस क्लेम कर सकता है। मतलब ब्रेकअप ठीक है, एक एग्जांपल वाली बात है, प्रैक्टिकली उसको जो नुकसान हुआ, जो उसका टाइम वेस्ट हुआ, जो भी उस कारण से ही कैन क्लेम डैमेजेस इवन। मिसरिप्रेजेंटेशन में law कहता है डैमेजेस नहीं साहब, सामने वाले ने जानबूझ के नहीं किया था, उसने भी सच माना था, इनोसेंट लाई था उसका, गलती से निकल गया झूठ, इसलिए, इसलिए पैसे वापस कर लो, वॉइड कर दो, जीरो कर दो, डैमेजेस नहीं, फ्रॉड में डैमेजेस। एक चीज समझना, यहां पर थोड़ा सा अलग सी बात बोल रहा हूं, सुनना और समझने की कोशिश करना। एक सीनियर charteredaccountant ने मेरे को बोला था और मैंने यकीन करके सामने वाले को बोल दिया मिसरिप्रेजेंटेशन है। क्यों? CA का एग्जाम पैटर्न वो सीनियर charteredaccountant सेट नहीं करता है। He is not the proper authority जिसकी बात पे मैं यकीन करूं। गलती मेरी है, मुझे उसकी बात पे यकीन नहीं करना चाहिए था। किसकी बात पे यकीन करना चाहिए था मेरे को? आईसीएआई की बात पर। किसकी बात पे यकीन करना चाहिए था? आईसीएआई की बात पर। अब समझना, आईसीएआई का जो, अ, मंथली न्यूज़लेटर आता है, उस न्यूज़लेटर में एक मिसप्रिंट हो गया। सपोज उन्होंने एक नया रूल लेकर आया कि पर सब्जेक्ट 50% कंपलसरी है, एग्रीगेट भी 50% चाहिए, पर सब्जेक्ट भी 50% चाहिए, और वहां पे गलती से मिसप्रिंट हो गया कि पर पार्ट 50%। तो भैया law अपने आप में एक पार्ट है, तो 60-30 इंटरप्रिटेशन अब मेरा गलत नहीं है। मुझे किसने बोला इस बार कि 60 में से 30 लाने पर पार्ट 50% चाहिए? किसने बोला? ये मिसप्रिंट हुआ, CA इंस्टीट्यूट से मिसप्रिंट हुआ, उनको पर सब्जेक्ट लिखना था, गलती से पर पार्ट लिख दिया, उनसे मिसप्रिंट हुआ है। लेकिन मैंने तो न्यूज़लेटर देखी। क्या आईसीएआई एग्जाम कंडक्ट करेगा CA इंस्टीट्यूट का? उसके लिए एक, एक ऑप्टिमम, एक प्रॉपर, एक, एक, अ, अ, रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है कि नहीं है? उनके द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन को हम ट्रू माने कि ना माने? मानना चाहिए। अब मैं अगर किसी बच्चे को बोलता हूं तो law कहता है ना ये फ्रॉड है, ना ये मिसरिप्रेजेंटेशन है, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। law कहता है गलती आपकी नहीं है, आपको तो CA इंस्टीट्यूट के न्यूज़लेटर ने कहा, और न्यूज़लेटर की बात को सच माना तो आपने कोई गलती थोड़ी की है। समझना यहां पे, यहां पर डिफरेंस समझना। मिसरिप्रेजेंटेशन कब है, वापस ध्यान से, एकदम एकदम दिमाग लगा के, एकदम बारीकी से। जब मैंने, यानी जो व्यक्ति मिसरिप्रेजेंटेशन कर रहा है, उसने जहां से इंफॉर्मेशन गैदर की, जहां से इंफॉर्मेशन ली, वो इंफॉर्मेशन पुख्ता होने की, 100% सही होने की गारंटी नहीं है, यानी हमने ऑफिशियल सोर्स से नहीं ली।
समझ रहे हो? हमने ऑफिशियल सोर्स से नहीं ली, हमने सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन ली, किसी दूसरे व्यक्ति से इंफॉर्मेशन ली और उस इंफॉर्मेशन को हमने सच मान लिया और हमने सामने वाले को बोल दिया कि हाँ ये सच है, और वास्तव में वो झूठ निकला, तो ये मिसरिप्रेजेंटेशन है। यानी ए पॉजिटिव असर्शन, यानी आपका एक पॉजिटिव वाक्य, statement in a manner not warranted by the information of the person making it, यानी जो व्यक्ति आपको इंफॉर्मेशन दे रहा है नॉट वारंटेड, यानी उसकी इंफॉर्मेशन 100% गारंटी के साथ नहीं है, उसकी, उसकी ऑथेंटिकेटेड इंफॉर्मेशन नहीं, उस इंफॉर्मेशन को आप ऑथेंटिकेटेड नहीं मान सकते, आप उसको जस्टिफाइड इंफॉर्मेशन नहीं मान सकते। और ऐसी इंफॉर्मेशन को जो कि ट्रू नहीं है आप उसको सत्य मानते हुए सामने वाले को पॉजिटिव स्टेटमेंट दे दो, ये मिसरिप्रेजेंटेशन है। यानी you are giving a positive statement, मतलब आप उस बात को सच मान रहे हो, सच मानते हो सामने वाले को स्टेटमेंट दे रहे हो, हालाँकि वास्तव में वो फॉल्स है, लेकिन आपके पास जो इंफॉर्मेशन आई थी वो जस्टिफाइड इंफॉर्मेशन नहीं थी, जस्टिफाइड सोर्स से नहीं थी, जो प्रॉपर, अ, सोर्स होना चाहिए था वहाँ से इंफॉर्मेशन नहीं थी, फिर भी आपने उसको सच मान लिया, तो ये आपकी गलती है। अगर प्रॉपर इंफॉर्मेशन से, अ, प्रॉपर अथॉरिटी से इंफॉर्मेशन आई थी, फिर आप सच मानते हो और एक्चुअली झूठ निकल भी जाए तो मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होगा। क्लियर करना। तो जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ए पॉजिटिव असर्शन, यानी पॉजिटिव वाक्य अपन कर रहे हैं किसी ऐसी बात के लिए जो वास्तव में झूठ है, लेकिन हम उसको सच मान के कर रहे हैं, लेकिन वो इंफॉर्मेशन हमें जिस सोर्स से मिली है, जो पर्सन हमको इंफॉर्मेशन दे रहा है वो वारंटेड इंफॉर्मेशन नहीं है, मतलब उसकी, उसकी जस्टिफाइड इंफॉर्मेशन नहीं है, वो ऑथेंटिकेटेड इंफॉर्मेशन नहीं है, वो ऑथेंटिकेटेड सोर्स नहीं है, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, मिसरिप्रेजेंटेशन। सेकंड बोलता है एनी ब्रीच ऑफ ड्यूटी। मैं सेकंड पॉइंट का एग्जांपल में समझाता हूं। मैं मान लो एक बहुत अच्छा पेंटर हूं, मैं ड्राइंग तो बहुत अच्छी बनाता ही हूं, कभी आपको बताऊँगा मैं चुन्नू मुन्नू बहुत अच्छे बनाता हूं, आपने देखे होंगे ना कभी गोल गोल आँखें करके, ठीक है। तो, अ, मैंने एक पेंटिंग बनाई, मतलब मैं एक बहुत अच्छा पेंटर हूं, बहुत सारी पेंटिंग्स बनाता हूं। बॉम्बे में एक पेंटिंग एग्जीबिशन लगने वाला है, मेरे पास एक व्यक्ति आया, बोले सर आपकी मेरे को 50 पेंटिंग चाहिए। उसने मुझे अलग-अलग थीम दे दी, बोले इस इस थीम पे इस इस चीज़ को आपको बना के मुझे देना है। एग्रीमेंट डन हो गया, वो मुझे पैसे देगा, मैं उसको पेंटिंग दूँगा। हो ये रहा था कि मुंबई में जो एग्जीबिशन हो रहा है उस एग्जीबिशन में उन भाई साहब को वो सारी पेंटिंगें बेचनी है, मेरे से बना के लेके जा रहे हैं कि वह बेचेंगे, और उस एग्जीबिशन में मेरी पर्सनल पेंटिंग्स भी लगनी है। ठीक है साहब, अब उन भाई साहब को मुझे पेंटिंग्स बना के देनी थी, उन्होंने थोड़ा बहुत एडवांस भी दे दिया। उन्होंने बोला भैया 15 तारीख को पेंटिंग चाहिए, मान लो 17 तारीख को वहां पर एग्जीबिशन है, 15 की डेट डिसाइड होगी, साहब ये पेंटिंग्स चाहिए। और किसी कारण से मैं बना नहीं पाया, किसी भी कारण से मैं बना नहीं पाया।
और मैं बना नहीं पाया पेंटिंग्स, तो वो उन भाई साहब की पेंटिंग्स वह एग्जीबिशन में लगी नहीं। तो आप समझो एग्जीबिशन में जो कंपटीशन था मेरे विरुद्ध मेरा, मेरी पेंटिंग मेरे नाम से लगती है और मेरी पेंटिंग जो मैं उनको बेच रहा हूं वो लगाते हैं, वो अपने नाम से लगाते हैं, अपना जो भी बिजनेस जो भी उनका, अ, ब्रांड होगा उस ब्रांड से वो लगाते हैं। उनकी वाली लगी नहीं तो मेरा कंपटीशन कमजोर हो गया, मेरी पेंटिंग ज्यादा बिकी, मैंने बहुत सारा पैसा कमा लिया। यानी मैंने अपनी ब्रीच ऑफ ड्यूटी की, मेरी ड्यूटी क्या थी उन भाई साहब को पेंटिंग बना के देने का, मैंने क्या किया, breach of duty without an intent to deceive. मेरा कोई उद्देश्य नहीं था उन भाई साहब को धोखा देने का, कोई जेन्युइन रीजन के कारण मैं पेंटिंग नहीं बना पाया, because of some genuine reason मैं पेंटिंग नहीं बना पाया, मेरा कोई उद्देश्य नहीं था उनको धोखा देने का। Gains an advantage to the person committing it, यानी जो व्यक्ति ये ब्रीच ऑफ ड्यूटी कर रहा है उसको एडवांटेज हो रहा है, मेरा एडवांटेज हुआ ना, वहां मेरा कंपटीशन कम हो गया, मेरा ही मेरे से कंपटीशन होता वो नहीं हुआ, और मेरी पेंटिंग बहुत बिकी और मैंने वहां से बहुत पैसा कमाया। और एनीवन क्लेमिंग अंडर हिम, यानी जो व्यक्ति, अ, कमिट कर रहा है ब्रीच ऑफ ड्यूटी वो कमा रहा है या उसके कारण से कोई उसका व्यक्ति कमा रहा है, मतलब मेरा कोई मिलने वाला, मेरा कोई दोस्त, मेरा कोई परिवार का व्यक्ति कमा रहा है। By misleading another to his prejudice और to prejudice of any one claiming under him, यानी किसी और के लिए हम लोगों ने एक गलत माहौल बना दिया। अब उन भाई साहब का तो वहां कॉन्ट्रैक्ट टूट गया, वहां एग्जीबिशन में पेंटिंग लगी नहीं, तो एग्जीबिशन कराने वाला तो उनके माथे आएगा। मेरे एक्ट के कारण उनकी इमेज वहां खराब हुई कि नहीं हुई, नेगेटिव इमेज गई कि नहीं गई, गई ना। तो मेरे एक्ट के कारण उसकी तो इमेज नेगेटिव गई, उनको तो वहां नुकसान हुआ, मुझे या मेरे किसी मिलने वाले को वहां फायदा हो गया। तो law कहता है ये भी एक मिसरिप्रेजेंटेशन अगर आपने अनजाने में किया है तो, अनजाने में किया है तो। कॉजिंग हाउएवर इनोसेंटली, चाहे इनोसेंटली हो, लेकिन इसमें हम सामने वाली पार्टी को गलत ओपिनियन बनाने का काम करा रहे हैं। मतलब हम ऐसी कोई बात बोल रहे हैं सामने वाले व्यक्ति को जिससे उसका ओपिनियन गलत हो रहा है, हालांकि हम तो इनोसेंट है, हम जानबूझ के झूठ नहीं बोल रहे, धोखा नहीं दे रहे, पर हमारी बात को वो सच मान रहा है और उस कारण से सामने वाला गलत ओपिनियन बना रहा है अपना, ठीक है ना। And because of that, because of that सामने वाले का एग्रीमेंट वो यस कर रहा है। यानी मिसरिप्रेजेंटेशन में सिंपल सी बात बोल दूं, आप कोई ब्रीच ऑफ ड्यूटी कर रहे हो, आप कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट दे रहे हो, आप अपने कोई बात रख रहे हो और उसके पीछे आपका उद्देश्य सामने वाले को धोखा देना नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी बात के कारण उसको नुकसान होता है, वो आपकी बात को मानते हुए कॉन्ट्रैक्ट पर यस करता है, तो वहां पर, वहां पर हम उसे मिस रिप्रेजेंटेशन की कैटेगरी में लेंगे। ये एनालिसिस में वापस वही सारी बातें लिखी हुई है।
A makes a positive statement to B, एक बी को पॉजिटिव स्टेटमेंट देता है कि भैया सी जो है कंपनी का डायरेक्टर बनने वाला है। ए को ये जानकारी सी से डायरेक्टली नहीं मिली थी, एम से मिली थी, यानी भाई सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन जिस पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए पर ट्रस्ट किया। बी ने शेयर्स खरीद लिए उस कंपनी के इस बात को सच मानते हुए, तो हम क्या बोलेंगे कि ये क्या है, मिसरिप्रेजेंटेशन है, क्योंकि वास्तव में बात झूठ निकली और सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन पे भरोसा करना गलत था, ठीक है। Second, A believed the engine of his motorcycle to be in excellent condition. A को लगता था कि उसकी मोटरसाइकिल जो उसके पास पड़ी है उसका एक्सीलेंट कंडीशन है। A without getting it checked, उसको चेक कराए बिना किसी वर्कशॉप में, told B that the motorcycle was in excellent condition. बिना चेक कराए उसने बी को बोल दिया कि मस्त कंडीशन, एकदम मक्खन है मक्खन मेरी बाइक, इंजन एकदम फट चलता है, एकदम मजा आ जाता है। इस स्टेटमेंट को मान के बी ने बाइक खरीद ली, जबकि एक्चुअली वो इंजन डिफेक्टिव निकला। ए का स्टेटमेंट मिसरिप्रेजेंटेशन है क्योंकि ए के स्टेटमेंट के कारण सामने वाले ने हाँ बोली, इसीलिए ए का मिस रिप्रेजेंटेशन माना जाएगा। कॉर्जन अनड्यू इन्फ्लुएंस में क्या डिफरेंस है समझ लें। सबसे पहली बात, कॉर्जन थर्ड पार्टी कर सकती है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली दोनों हो सकता है। दो के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होने वाला, तीसरा कोई आके सर पे बंदूक रख दे कि तू इससे एग्रीमेंट कर, अपन ने पढ़ा था। या एग्रीमेंट जिससे करना है उसके सर पे बंदूक नहीं रखी, उसके बेटे के सर पे बंदूक रख दी साहब, ठीक है ना। तो कॉर्जन में पार्टीज के बीच में कोई रिलेशन होना जरूरी नहीं है। अनड्यू इन्फ्लुएंस में ऐसा रिलेशन होना चाहिए जहां पर ऐसा रिलेशन होना चाहिए जहां पर एक पार्टी दूसरे एक पार्टी की इच्छा को डोमिनेट कर सके, यानी यहां पर पार्टीज ही आपस में अनड्यू इन्फ्लुएंस करेगी। कॉर्जन कोई और भी व्यक्ति कर सकता है, सर पे बंदूक रखना, डराना धमकाना कोई भी कर सकता। क्लियर है? यहां पे अनड्यू इन्फ्लुएंस में मोरल और मेंटल प्रेशर होगा और यहां पर कोई ऐसा फिजिकल फोर्स थ्रेटनिंग होगा जो इंडियन पिनल कोड ने मना कर रखा है। कॉर्जन करना कानूनन अपराध है, आपको सजा होगी, जेल होगी। कॉन्ट्रैक्ट तो वॉइडेबल होगा ही होगा, लेकिन आपने जो एक्ट किया उसके लिए आपको सजा भी होगी। लेकिन जहां तक बात है, जहां तक बात है अनड्यू इन्फ्लुएंस की सजा नहीं होगी। क्लियर है? क्रिमिनल एक्शन की बात करें तो यहाँ नहीं होता, यहाँ होता है। रिलेशनशिप बिटवीन द पार्टीज, यहाँ पार्टीज में रिलेशन होना कोई जरूरी नहीं है, कोई किसी के भी सर पे बंदूक रख सकता है साहब, व्यवहार प्रेम होना जरूरी थोड़ी है। यहाँ पे एक तरीके का रिलेशन होता है, रिलेशन ऐसा कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की इच्छा को कंट्रोल कर सके। कौन करेगा? कोई भी कर सकता है। यहाँ पार्टीज ही आपस में करेगी और वो पार्टी करेगी जो उस पोजीशन में है। एनफोर्सिबिलिटी वॉइडेबल है at the option of the party whose consent, जिसकी पार्टी की जब से कंसेंट ली गई थी उसके ऊपर वॉइडेबल है। और अनड्यू इन्फ्लुएंस जो है कॉन्ट्रैक्ट वो भी वॉइडेबल है। या कभी-कभी अपन ने समझा था कि अगर आप पैसा ले चुके हो, बेनिफिट ले चुके हो, लोन पे पैसा तो ले ही लिया, तो फिर क्या कर सकता है लॉ उसको मॉडिफाई करके एनफोर्स करा सकता है कि भैया चलो अनड्यू भाई पाँच परसेंट पर मंथ पे लोन ले लिया था ना, तो कोर्ट ने बोला कि नहीं भैया आपको पैसा रिफंड करना पर एक परसेंट के हिसाब से आप इंटरेस्ट का पेमेंट करोगे, तो कोर्ट उसमें ये पोजीशन भी कर सकता है।
In uh, possession of benefits received in case of coercion where the contract is rescinded by the aggrieved party, any benefit received has to be restored back. यानी मेरे सर पे बंदूक रखी, बंदूक रख के बोला कि दो लाख रुपए पकड़, तेरी प्रॉपर्टी कागज मुझे दे देना। मैं कोर्ट में गया, मैंने साहब जबरदस्ती प्रॉपर्टी ले रहा है, तो कोर्ट कहेगा ठीक है साहब आप पहले दो लाख रुपए रिफंड करो, आपको बेचना नहीं है ना, आपके लिए जबरदस्ती हो रही है, तो दो लाख रुपए रिफंड करो, कॉन्ट्रैक्ट खत्म। हाँ, उसने सर पे बंदूक रखी, उसके लिए उसको पनिशमेंट मिलेगा। The court has the discretion to direct the aggrieved party to return the benefit in whole or in part or not. या कोर्ट बताएगा कि भैया आपने पैसे उधार तो ले लिए, अब वापस कितना देना है, एक परसेंट के ब्याज पे देना है कि पाँच परसेंट के ब्याज पे देना है कि दो लाख का बॉन्ड था, एक्चुअल अमाउंट एक लाख की था, क्या था, वो कोर्ट डिसाइड करेगा, कोर्ट देगा। फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में क्या डिफरेंस है? फ्रॉड में डिसीव करने का इंटेंशन है, मिसरिप्रेजेंटेशन में डिसीव करने का इंटेंशन नहीं है। फ्रॉड में डिसीव करने का इंटेंशन है, मिसरिप्रेजेंटेशन और डिसीव करने का इंटेंशन नहीं है। फ्रॉड में डैमेजेस क्लेम होंगे, मिसरिप्रेजेंटेशन में डैमेजेस क्लेम नहीं होंगे। एक खास बात फ्रॉड में जैसे समझना, ये, ये वाइट कलर है, जैसे ये वाइट कलर है, ये मेरा शर्ट ये ब्लैक कलर है, ठीक है। मैं आपको बोलूं कि ये जो येलो कलर का शर्ट है ये मैं आपको बेच दूंगा। law कहता है कि सामने जो चीज दिख रही थी उसमें आप कैसे चोमू बन गए? सामने दिख रहा था, ये येलो दिखता तेरे को, तेरे दिमाग थप्पड़ मारो तेरे साले गधे, ये येलो दिखता तेरे को, येलो शर्ट बोल के उसने बेचा, तूने खरीद लिया, तू तेरी क्या आंखें फूटी हुई थी, गधा है, दिमाग नहीं चलता तेरा, मूर्ख आदमी। law कहता है कि अगर कोई ऐसा झूठ बोला गया जो खुली आंखों से देखा जा सकता था, तो इन केस ऑफ मिसरिप्रेजेंटेशन हम उस झूठ को झूठ नहीं मानेंगे और कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड मानेंगे, जो खुली आंखों से देखा जा सकता था। लेकिन इन केस ऑफ फ्रॉड अगर खुली आंखों से देखा जा सकता था तो भी हम उसको वॉइडेबल ही मानेंगे, क्योंकि फ्रॉड किया मतलब उसने माहौल ही चारों तरफ ऐसा बना दिया होगा कि खुली आंखों को भी धोखा दे दिया गया होगा। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूं? law कहता है कि जो व्यक्ति धोखा देना चाहता है वो जानबूझकर ऐसा माहौल बना देता है कि खुली आंखों से देखा जा सकता था फिर भी नहीं देख पाया, क्योंकि उसको झूठ ही बोलना था, उसको मूर्ख बनाना था, तो उसने हर वो हथकंडा अपनाया होगा सामने वाले को पागल बनाने का जो अपना सकता था। तो जब खुली आंखों से सच दिख सकता है तो भी हम फ्रॉड में उसको वॉइडेबल ही बोलेंगे, लेकिन मिसरिप्रेजेंटेशन में वैलिड बोलेंगे। दो केस में वैलिड बोला जाता है, खुली आंखों से दिखने वाला झूठ, खुली आंखों से दिखने वाला झूठ, दो केस में Valid contract को बनाता है। एक तो मिसरिप्रेजेंटेशन में खुली आंखों से दिख रहा था, आप देख लेते हैं, <laughs> भैया इनसे तो गलती हो गई, आपसे क्यों गलती हुई, आ, आ, आप क्यों पागलों से हरकत करते, दिखने तो ब्लैक है कि येलो है गधे, इनके तो आंखें कमजोर होगी, चश्मा पहना हुआ था, तेरे तो ठीक थी। मिसरिप्रेजेंटेशन और एक साइलेंस फ्रॉड वाली जो बात थी ना कि वहां चुप रहना, साइलेंस इज फ्रॉड, जहां ड्यूटी टू स्पीक अराइज होती है, silence is equivalent to speech होता है। इन दो केस में अगर आपको सामने चीज दिख रही थी, आप बोलो ये चुप रहा ये नहीं बोला, तो तेरे को सामने नहीं दिख रहा था गधे, तेरी आंखें खराब है सर, इसके साइलेंस को आप स्पीच मानो और ये फ्रॉड ऐसा वॉइडेबल करो। अरे उसके साइलेंस को तो हम स्पीच माने, फ्रॉड माने, वॉइडेबल माने, वो चुप रहा उसकी गलती है, पर तेरी आंखों में बटन थोड़ी लगे थे गधे, तू तो देख लेता। तो law कहता है कि मिसरिप्रेजेंटेशन में और साइलेंस फ्रॉड वाले में हम कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड मानेंगे अगर खुली आंखों से, नंगी आंखों से, खुली आंखों से उसको देखा जा सकता था तो। लेकिन अगर फ्रॉड किया गया जानबूझकर तो वहां हम उसको वॉइडेबल ही मानेंगे। सेक्शन 19 बहुत सिंपल सी बात करता है कि coercion, fraud, misrepresentation, undue influence, ये सारे एग्रीमेंट क्या होंगे, वॉइडेबल होंगे। सारे एग्रीमेंट क्या होंगे, वॉइडेबल होंगे। Fraud and misrepresentation, if he thinks fit, insists that the contract shall be performed. Fraud, fraud में भी हमने ये बात पढ़ी थी, फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन दोनों में ही अगर law को लगता है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को आगे परफॉर्म किया जा सकता है, ये मानते हुए कि फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं किया जाता तो सिचुएशन क्या होती। हमने फ्रॉड के एंड में भी ये देखा था, आपको याद होगा, फ्रॉड के एंड में मैंने बोला था कि अगर, अगर किसी किसी सिचुएशन में law सोचे कि भैया फ्रॉड तो हो गया, मिसरिप्रेजेंटेशन तो हो गया, फ्रॉड वाले में देखा था, मिसरिप्रेजेंटेशन में भी सेम केस होगा, हो गया, लेकिन अभी भी आप दोनों कंटिन्यू करना चाहो तो कर सकते हो, पर अगर फ्रॉड नहीं होता तो क्या होता उस हिसाब से। यानी सर आपने डरा धमका के हमको law का सब्जेक्ट 5000 में बेच दिया, अगर डराते नहीं तो हम आपसे बार्गेन करते 3000 में खरीदते, तो law बोलता चलो ठीक है बिना डराए की बात करो, कितना 3000, 3000। ये वापस वही मिसरिप्रेजेंटेशन और साइलेंस फ्रॉडलेंट वाले को अगर खुली आंखों से दिखता था, uh, if the party who consent was obtained had the means of discovering the truth with ordinary diligence, सामान्य बुद्धि लगाता, सिंपल दिमाग लगाता और वो उस बात को पता लगा सकता था, तो भैया आपकी गलती, आपको पता लगाना चाहिए था। ठीक है, एक एक्सेप्शन और लिखा हुआ है एक्सप्लेनेशन में टेक्निकली कि अगर, अ, फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन किया तो गया, वाज प्रैक्टिस्ड, लेकिन उस कारण से कॉन्ट्रैक्ट वाले ने, मतलब सामने वाले ने यस नहीं बोला। मैंने बोला ना, मैंने भाई किसी को झूठ बोला, सामने वाले ने पकड़ लिया, बोले झूठ बोल रहा है। मैंने बोला सारे ऑल इंडिया रैंक हमारे यहाँ से निकलती है साहब, और समझ में आ गया, बोले ये आप लंबी लंबी छोड़ रहे हैं साहब, पकड़ो। यानी मैंने फ्रॉड किया या मैंने मिसरिप्रेजेंटेशन किया और सामने वाले को पता पड़ गया कि इट वाज फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन, यानी उसने जब सहमति दी, उसने जब कॉन्सेंट दी, तो it was not affected by fraud और मिसरिप्रेजेंटेशन, तो कॉन्ट्रैक्ट इज वैलिड। वो मैं पहले ही बता चुका हूं, फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन पे वॉइडेबल कब होगा? जब आपका कॉन्सेंट उस फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन से प्रभावित हुआ हो तब। एनालिसिस में वापस सारी वही बातें लिखी हुई है और एग्जाम्पल्स के अंदर भी जो हमने डिस्कस किया वही बातें वापस है, इसके अलावा कुछ और नया नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है मिस्टेक, गलती। दोनों पार्टी गलती करते हैं। जैसे मान लो आप और हम एग्रीमेंट करते हैं, मैं आपसे एग्रीमेंट करता हूं कि मैं आपको 100 bags of basmati wheat at the rate rupees 20 पर केजी सेल करूंगा। डेट प्लेस डिसाइड हो गया। क्या एग्रीमेंट कर रहा हूं मैं आपसे? I will sell you 100 bags of basmati wheat at the rate rupees 20 per kg on this date, this place. Done. This contract is valid. ये कॉन्ट्रैक्ट तो वैलिड है। वापस सुनो ना, इसमें, इसमें क्या दिक्कत है? ये तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। अब, अब मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूं कि I will sell you 100 bags of basmati wheat at this price, uh, price 20 rupees पर KG at this place this time. 500 बोरी 100 बोरी जो भी है, डन कर दिया हम लोगों ने। Is this contract valid? Is this? No, this is not valid. क्यों? जिसकी आप बात करो उसका एग्जिस्टेंस ही नहीं है। बासमती राइस होता है, वीट नहीं होता। अरे बासमती राइस होता है ना यार, बासमती चावल होता है ना, बासमती गेहूं कब से आने लग गया यार? यानी आप समझो, law कहता है कि मिस्टेक अगर है तो कॉन्ट्रैक्ट इज वॉइड, सिंपल। अभी और अपन डिटेल में जाएंगे अंदर, अभी नहीं बोल रहा हूं। आप गलती कर रहे हो, दोनों पार्टी गलती कर रहे हैं। गांधीनगर वाला एग्जांपल याद होगा, मैंने बोला गांधीनगर में प्लॉट है, आप अहमदाबाद वाला गांधीनगर समझ रहे थे, गुजरात वाला, मैं जयपुर वाले गांधीनगर की बात कर रहा था। मैंने कहा शिव मंदिर के पीछे, आपने हाँ हाँ हाँ, तो दोनों पार्टीज का मिस्टेक है, वॉइड है, कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं हुआ। आप किसी की बात करो, आप किसी की बात करो, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ, बाद में जाओ। यह वॉइडेबल नहीं है क्योंकि कोई एग्रीव्ड पार्टी नहीं है। किसी एक ने दूसरे को धोखा दिया, एक ने दूसरे को डरा, एक ने दूसरे को झूठ बोला, नहीं हुआ, दोनों ही गलत समझ रहे हैं अपनी अपनी जगह, तो दोनों ही पार्टी गलत है, दोनों ही सही है। कोई एग्रीव्ड पार्टी तो है नहीं कि वॉइडेबल हो, तो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कैसा होगा? वॉइड होगा। मिस्टेक को दो पार्ट में बांटा, mistake of law, mistake of fact. Mistake of law में एक चीज मैं क्लियर कर दूं, एक कहावत है law में, ignorance of law has no excuse. Ignorance of law has no excuse. यानी अगर आपको law की जानकारी नहीं है तो आपको माफी नहीं मिलेगी। अब समझो, मैंने किसी का मर्डर कर दिया, मर्डर करती पुलिस आई, नू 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 नू, हाथों पकड़ ली। मैंने क्या हुआ? बोले आपने इसका मर्डर किया। मैंने कहा तो? बोले आपको जेल होगी, सजा होगी। मैंने कहा अच्छा, मर्डर करने पे जेल होती है, फांसी? मेरे को पता नहीं था, सच्ची कसम से मेरे को पता नहीं था, अब कभी नहीं करूंगा, तौबा तौबा, मैं कभी किसी का मर्डर नहीं करूंगा, पता नहीं था, अभी तो छोड़ दो मेरे को, भाई अभी तो मेरे को पता नहीं था ना, मेरे को छोड़ दो। law कहता है आपको law की जानकारी हो या ना हो, कानून हमेशा ये मानेगा कि आपको जानकारी है, यानी ignorance of law has no excuse. आप कभी ये एक्सक्यूज नहीं दे सकते कि मुझे law का जानकारी नहीं था, I am ignorant of the law. हमेशा ये माना जाता है हर व्यक्ति को पूरा कानून पता है, वरना कोई भी आदमी फंसेगा कह देगा मुझे तो law पता ही नहीं था, मुझे तो law पता ही नहीं था, तो ऐसा कैसे चलेगा साहब। इसीलिए सरकार ये मान के चलती है कि you have full knowledge about the law of India, law of India, foreign law का आपको नॉलेज ऐसा नहीं मान के चलता। अब आप समझो, मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट किया, आप मुझे 100 इलेक्ट्रिक कार बना के दोगे, मेरे हिसाब से मैं जो बोल रहा हूँ मॉडिफाइड कार आपको बनाने के लिए बोला है, 100 इलेक्ट्रिक कार्स बना के दोगे। मैंने आपको मॉडल बना के दिया सब, मैंने आपको कार का मॉडल बना के दिया, ये, ये कार का बॉक्स, ये आगे की लाइटें वाइटें, ये पीछे बैठने वाला, भाई ये हमारा हो गया लेफ्ट साइड, ये हो गया राइट साइड, यहाँ आगे एक सीट होगी, यहाँ आगे एक सीट होगी, यहाँ ड्राइवर का स्टीयरिंग आ जाएगा, यहाँ पीछे एक बड़ी सीट रहेगी, यहाँ अंदर बैटरी वगैरह रहेगी, यहाँ पीछे डिग्गी वगैरह रहेगी गुड्स रखने के लिए। सब ये डिज़ाइन मैंने आपको दे दी, आपने हाँ कर दी, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब आप समझो, मैंने लेफ्ट हैंड साइड स्टीयरिंग बनाया है, जबकि भारत में गाड़ी लेफ्ट हैंड साइड चलती है तो स्टीयरिंग राइट सीट पे होना चाहिए। भारत के कानून में ये ज़रूरी है कि स्टीयरिंग अगर राइट साइड पे होगा तभी आप उस कार को इंडिया में बेच सकते हो, अदरवाइज बेच नहीं सकते, चला नहीं सकते ऑन रोड। समझ रहे हो आप? ये कानून है, क्योंकि आपको जब लेफ्ट हैंड साइड चलाना है तो आपका सीट राइट हैंड साइड होना चाहिए, तभी आप प्रॉपर देख पाओगे। हाँ, विदेशों में कई जगह पर राइट हैंड साइड ड्राइविंग होती है तो वहाँ पे जो स्टीयरिंग होता है वो लेफ्ट सीट पे होता है, वो ठीक है। इंडिया में हमने ये कॉन्ट्रैक्ट किया, law कहता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, कार बनेगी, आपको खरीदनी पड़ेगी और फिर आप रोड पे तो नहीं चला पाओगे, वो अलग बात है। रोड पे नहीं चला पाओगे उसके लिए कानून मना करता है। कॉन्ट्रैक्ट किस चीज का था? कार बनाकर बेचने का। law कहता दिस इज वैलिड। हमने कहा क्यों वैलिड? बोले साहब किस चीज़ की मिस्टेक हुई? बोले कानून की मिस्टेक हो गई साहब, गाड़ी चलती इधर है, हमने तो इधर स्टीयरिंग बना दिया, स्टीयरिंग तो इधर होना चाहिए था, कानून की मिस्टेक हो गई। law कहता है कि कानून की कोई मिस्टेक नहीं हुई, हम ये मान के चलते हैं कि आपको पता था कि गाड़ी में स्टीयरिंग राइट होना चाहिए कि लेफ्ट होना चाहिए, जब आपको पता था तो काहे की मिस्टेक, काहे की गलती, और फिर भी गलती तो आप गलती भुगतो, हम ये मान के चलेंगे कि आपने गलती नहीं की है, कानून की आपको जानकारी थी और आपने जो भी किया है वो आप भुगतो साहब, कॉन्ट्रैक्ट इज वैलिड। तो law क्या बोलता है, अगर इंडियन law का कोई मामला है मिस्टेक का, तो law कहता है हम ये मान के चल रहे हैं कि आपको law की जानकारी थी, जब जानकारी थी तो मिस्टेक कैसे हुई, और जब मिस्टेक हुई नहीं तो फिर कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। यानी mistake of Indian law will not affect the validity of the contract, contract will remain valid. Mistake of Indian law will not render the contract void, contract will remain valid. हाँ, फॉरेन law की बात है तो law कहता है कि भैया हम ये मान के चलते हैं कि भारत के law की जानकारी है, बाकी बाहर के law की जानकारी हम नहीं मान के चलते, यानी अगर फॉरेन law है तो वो तो वॉइड ही होगा फिर, तो ठीक है। फिर तो, uh, mistake of foreign law is mistake of fact actually. Mistake of foreign law is mistake of fact, यानी कोई दूसरी बात की मिस्टेक हो, कोई फैक्ट की, कोई परिस्थिति की मिस्टेक हो, वैसे माना जाएगा, मतलब उसको वॉइड माना जाएगा। वापस मिस्टेक ऑफ फैक्ट अगर है तो इसमें भी दो बातें, बायलैटरल एंड यूनिलैटरल। आपके सिलेबस में यूनिलैटरल को ज़्यादा डिफाइन नहीं किया, मैं क्लियर कर दूं, यूनिलैटरल के केस में कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होता है। मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूं, पहले आप समझना। मुझे लगता है 16 carat gold is pure gold, मुझे लगता है, मुझे लगता है 16 कैरेट गोल्ड इज प्योर गोल्ड। मुझे प्योर गोल्ड का एक 10 ग्राम का बिस्किट चाहिए था, 10 ग्राम बिस्किट चाहिए था प्योर गोल्ड का। मैं दुकान पे गया, मैंने दुकानदार को कहा भाई साहब एक 16 कैरेट गोल्ड का 10 ग्राम का बिस्किट दो, 16 कैरेट गोल्ड का 10 ग्राम का बिस्किट दो। उसने बिस्किट दे दिया, जो गोल्ड की रेट होती थी 16 कैरेट की, उसके हिसाब से उसने मुझसे पैसा ले लिया, बिस्किट मुझे दे दिए। इज दिस कॉन्ट्रैक्ट वैलिड? हाँ। मैंने उसको क्या ऑफर दिया? 16 कैरेट गोल्ड का बिस्किट चाहिए 10 ग्राम का, उसने मुझे बिस्किट दिया, पैसा लिया, उसकी कोई गलती नहीं। मेरे दिमाग में भूसा भरा था कि मैं 16 कैरेट गोल्ड को प्योर गोल्ड मान रहा था, जब मेरे दिमाग में भूसा भरा था और मुझे ही उसका नुकसान उठाना पड़ा तो क्या फर्क पड़ा? फिर कॉन्ट्रैक्ट तो वैलिड ही रहेगा। कॉन्ट्रैक्ट में क्यों मैं, मैं उसको जाके बोलूं तू वापस बिस्किट ले, वो कहेगा मेरी क्या गलती यार, आपको 16 कैरेट प्योर लगता था तो आ, आपकी गलती, आप जानो मैं क्या करूं, आपने मुझसे 16 कैरेट मांगा, मैंने 16 कैरेट दिया, बिल्कुल ईमानदारी से दिया। तो in case of unilateral mistake contract will remain valid, हालांकि बहुत डिटेल में आपके पास है नहीं। अगर बायलैटरल मिस्टेक है, जैसे मैंने बोला कि मैं आपको, मैं आपको बासमती वीट सेल करूंगा, तो ये बायलैटरल मिस्टेक है as to the, uh, existence of that product और the existence of that quality, वो क्वालिटी अवेलेबल ही नहीं होती है। आइडेंटिफिकेशन का प्रॉब्लम हो सकता है, मैं बोल रहा हूं वो प्लॉट गांधीनगर शिव मंदिर के पीछे, आप गांधीनगर दूसरा सोच रहे हो, मैं आइडेंटिफिकेशन का मिस्टेक हो सकता है। क्लियर है? मैंने बोला 6000 में दे दूंगा, अब कोई रुपया सोच रहा है, कोई, कोई ब-, सोच रहा है, अ, अ, कोई प्रोडक्ट के बारे में या 6000 नोट के बारे में। मैंने आपको 100 का नोट दिखाया ऐसे, मैंने बोला 6000 पूरे दूंगा अगर ये गुड्स आप मुझे देते हो तो। मेरा कहने का मतलब तो 6000 रुपये दूंगा, आप सोचे थे 6000 सौ सौ के नोट देगा, समझ रहे हो आप? तो दोनों के माइंड में मिस्टेक है। law कहता है bilateral mistake will remain the contract void, चाहे आप देखो पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, हम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया किसी ऐसी चीज को लेकर जो लीगली पॉसिबल ही नहीं है, लीगली पॉसिबल ही नहीं, हमको पता नहीं था, हमने बात कर ली, लीगली वो पॉसिबल नहीं, उस काम को आप कर ही नहीं सकते हो, या फिजिकली पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली वो चीज़ फिजिबल नहीं है, हम दोनों को पता नहीं था, हमने वो कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। तो law कहता है जब वो पॉसिबल नहीं था आप उसको कैसे परफॉर्म करोगे, जब परफॉर्म कर ही नहीं सकते हो तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, खत्म, legal value zero, impossible to perform हो गया टेक्निकली। वो कोई भी इंपॉसिबल एक्ट को लेकर बात कर लो, इम्पॉसिबल टू परफॉर्म है। आप दोनों ने एग्रीमेंट क्यों किया, इम्पॉसिबल टू परफॉर्म है तो वॉइड ही होगा दोनों पार्टीज के लिए। चलिए, तो यहां पे आपको नीचे क्या दिया है देख लेते थोड़ा सा अपन क्या लिखा हुआ है यहां पर। Mistake may be defined as innocent और एक तरीके से ये एरर है दोनों की गलती का, विश्वास का, बिलीफ का, which leads the party to misunderstand the others. Mistake may be either bilateral or unilateral. Bilateral mistake जहां दोनों पार्टीज की गलती है, यहाँ कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होता है जनरली, और यूनिलैटरल में जनरली क्या होता है, वैलिड। अगर सिर्फ बायलैटरल लिखा हुआ है तो वॉइड, पर क्लियर करना बायलैटरल में अगर law का मिस्टेक है तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, वैलिड। law मतलब भारत का law. Effect of mistake on the validity, validity पर क्या इफेक्ट होगा? Mistake is some unintentional act, omission, error arising from unconsciousness, ignorance, uh, forgetfulness, imposition, implaced confidence. यानी ये एक ऐसी गलती है, एक ऐसी ओमिशन है, एक ऐसा एरर है जो या तो आपका दिमाग बराबर चल नहीं रहा था उस समय, या आप कुछ लापरवाही रही, नेग्लिजेंस रही, आपका इग्नोरेंस रहा, या आप कोई चीज़ भूल गए, याद नहीं रख पाए, या इम्पोजिशन, इम्प्लेस, आप कोई और पोजीशन सोच रहे हो, कोई और प्लेस सोच रहे हो, दूसरा वाला कुछ और सोच रहा है, सेम नहीं सोच पा रहे हो, तो उस कारण से अराइज होती है। मिस्टेक ऑफ law अगर है तो यहां क्या लिखता है, it is essential for the creation of a contract that both the parties should agree upon the same thing in the same sense. अगर मिस्टेक है तो सेम थिंग सेम सेंस नहीं है, क्योंकि दोनों गलत सोच रहे हैं, तो no contract will arise. As a result mistake leads the contract towards the voidness. Clear बोला, मिस्टेक से कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वॉइड होगा। It affects can be broadly studied as under. एक बोलता है मिस्टेक ऑफ law, पहला क्या बोलता है, मिस्टेक ऑफ law. तो यहाँ क्लियर बोला, a mistake of law does not render a contract void. Mistake of law होगा तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड नहीं होगा। As one can not take excuse of ignorance of law of his own country, आगे क्लियर कर दिया।
यानी ignorance of law has no excuse, मैंने ये बोला आपके देश की law की आपको पूरी जानकारी माना जाएगा। हाँ, बट इफ अगर ये फॉरेन law है तो हम उसको मान सकते हैं कि ये क्या है, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होगा। Mistake of foreign law is excusable, आप बोल सकते हो भाई बाहर का law मुझे जानकारी नहीं थी यार, ये तो हम लोगों ने मिस्टेक कर दी, तो law कहेगा कि ठीक है ये मिस्टेक ऑफ फैक्ट है, मिस्टेक ऑफ फैक्ट मतलब वॉइड रहेगा। Mistake of fact where the contracting parties misunderstood each other, किसी भी तरीके से, क्वालिटी को लेकर, प्राइस को लेकर, प्लेस को लेकर, कोई भी है, और एट क्रॉस पर्पस, क्रॉस पर्पस एक दूसरे को म्यूचुअली, मतलब मैं कुछ और सोच रहा हूँ आप कुछ और सोच रहे हो, दोनों की बायलैटरल मिस्टेक है, मतलब क्रॉस पर्पस बोले या बायलैटरल या म्यूचुअल मिस्टेक बोले एक ही बात है, मतलब दोनों पार्टीज की गलती है। Where both the parties to an agreement are under mistake as to a matter of fact essential to the agreement, the agreement is void. जहां दोनों पार्टीज की मिस्टेक होगी वो वॉइड होगा। A offers to sell his Ambassador car to B who believes that A has only Fiat car, agrees to buy the car. यानी ए बी को बोलता है मैं अपनी कार बेच दूंगा, उसके पास एक एम्बेसडर थी और एक फिएट भी थी। अब उसको लगता था खाली फिएट की होगी, ये एम्बेसडर बेचने की बात कर रहा है, वो फिएट खरीदने की बात कर रहा है, तो कॉन्ट्रैक्ट क्या है, वॉइड है। यूनिलेटरल के लिए लिखा नहीं, यूनिलेटरल के केस में कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा। गोल्ड वाला जो एग्जांपल दिया था वो ध्यान रखना। लीगलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट वगैरह अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं, फिर आगे अपन बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसको अगले वीडियो से देखेंगे। यहाँ तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।